यह अध्यापक आपका स्वागत करता है नमस्कार प्यारे बच्चों अब हम पढ़ेंगे अध्याय चार का यानि लेसन फोर का नेक्स्ट पार्ट जो है बड़ी ए की मात्रा वाले शब्द जैसे दीदी, पानी, लाई इसमें यह जो ए की मात्रा है यह बड़ी ए की मात्रा है अब हम देखेंगे देखो, पढ़ो और समझो यह किसका पिच्चर है? अलिफेंट का हा, थ, ए की मात्रा हा, थी यह है, किसका पिच्चर है? फिश का, म, छ, ल, ए की मात्रा, मच्छे ली अब हम पढ़ेंगे, पढ़ो मीता, मीता एक नेम है, सीता, सीता भी नेम है, गीता, जो हिंदुओं की होली बुक है, उसको भी बोलते हैं, एक नाम भी है, नीला, नीला मेंस ब्लू, फिर है पीला, पीला मेंस येलो, डाली, डाली, डाली मेंस ब्रैंच, माटी, माटी मेंस सोयल, गाती, गाती मेंस सिंगिंग चाबी, चाबी मेंस की, और ये है, हाथी, हाथी मेंस एलिफेंट अब है, पढ़ो और सुनाओ, दीदी नदी पर गई दीदी मेंस, आपकी अल्डर सिस्टर है, उसको हिंदी में बोलते हैं दीदी नदी मेंस रिवर तो दीदी नदी पर गई मटका भर कर पानी लाई मटका मिनस पानी रखने के लिए एक गोल मिट्टी का बरतन यूज करते हैं, उसको मटका कहते हैं पानी मिनस वाटर तो मटका भर कर पानी लाई मई का महीना आया मई मन्त का नेम है मे महीना मिनस मन्त नाशपाती भी पक गई नाशपाती मीनस पियर्स बीस दिन बाद दादी आयेगी बीस दिन मितलब ट्वंटी डेज के बाद कौन आएंगी दादी मीनस ग्रैंड मदर खीर पकाएंगी और वो क्या बनाएंगी खीर मीनस पाइसम सीता आ सीता नेम है मिठाई और पपीता खा मिठाई मीनस स्वीट पपीता मीनस पपाया नीता अपनी बकरी पकड़ नीता नेम है और बकरी मीनस गोट छडी मत दिखा छडी मीनस स्टिक बकरी डर जाएगी मतलब डरने का मतलब है आपे अफ्रेड होना एक बार फिर से पढ़ती हूं मैं दीदी नदी पर गई मटका भर कर पानी लाई मई का महीना आया नाश पाती भी पक गई बीस दिन बाद दादी आयेगी खीर पकायेगी सीता आ मिठाई और पपीता खा नीता अपनी बकरी पकर छडी मत दिखा बकरी डर जायेगी धन्यवाद आपका लेसन खतम हुआ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद अन्यवाद